So hello everyone, welcome to Engineers Career Point platform. My name is Gurvinder. So आज का जो मेरा वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली टू द स्टूडेंट्स जो Diploma किए हैं, जिन्होंने Diploma किया हुआ है मैकेनिकल, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिकल, सिविल इन ब्रांचेस के, जिनके लिए गवर्नमेंट में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल होता है। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ा डाउट जो स्टूडेंट के दिमाग में होता है, Diploma वर्सेस द बीटेक। बहुत वैकेंसीज ऐसी आती हैं जिसमें आपको Diploma एलिजिबल किया हुआ है, मतलब मिनिमम क्वालिफिकेशन उन्होंने Diploma किया है और साथ में बीटेक भी एलिजिबल है। दूसरा टाइप ऑफ वैकेंसीज आता है कि जिसमें Diploma कंपलसरी किया हुआ है, लेकिन स्टिल उसमें भी बहुत स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने Diploma करके फिर बीटेक किया होता है, वो भी एलिजिबल है। मींस कि जिसने प्लस वन प्लस टू करके बीटेक किया है और एक ने Diploma करके बीटेक किया है, अगर किसी में मिनिमम Diploma उन्होंने मांगा है तो उस केस में भी ये कंफ्यूजन है Diploma वर्सेस बीटेक वाली। क्या डाउट आता है Diploma के स्टूडेंट्स के दिमाग में कि सर मैं कैसे कंपीट कर पाऊंगा एक बीटेक स्टूडेंट के साथ। सर Junior Engineer की वैकेंसीज हैं, मिनिमम Diploma मांगा है, उसमें भी रफली अगर आप मेरे से पूछोगे सर कितने परसेंट बच्चे जो होते हैं वो जिसने Diploma प्लस बीटेक किया होता है और वो भी उस एग्जाम को दे रहे होते हैं, या Junior Engineer की वैकेंसी और उन्होंने हायर एजुकेशन को जो है वो एलिजिबल किया हुआ है वहां पे, तो रफली मान के चलो डेफिनेटली यस 50-60% स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो बीटेक के होते हैं। लेकिन दिमाग में क्या डाउट आ रहा है, जो क्वेश्चन है, जो जो प्रॉब्लम है जहां पे बच्चा की वो डाउट आता क्रिएट होता है कि सर मैं कंपीट कैसे कर पाऊंगा, बीटेक का स्टूडेंट भी तो पेपर दे रहा है। ये एक मेरा आज का एजेंडा है, यही चीज मैंने यहाँ पे भी लिखी हुई है कि how Diploma students can compete with BTech students for Junior Engineer exam. बहुत सारे exams जैसे SSC JE का exam है, RRB JE का exam है, स्टेट के भी जैसे भी पी ट्रिपल एस बी का निकला है, हिमाचल में निकले हैं, हर जगह निकल रहे हैं exams, राइट। जैसे भी पीएसपीसीएल ने किया है कि Diploma is compulsory for JE electrical, लेकिन अगेन जिसने Diploma प्लस बीटेक किया है वो भी तो सिट करेगा, उसको उसको वो रोक नहीं सकते हैं क्योंकि Diploma मिनिमम मांगे वो उसके पास है। अब भाई उसको कंपीट कैसे करना है, पहला चीज मैं आपको एक चीज बहुत क्लियरली बता रहा हूं कि ये कंपटीशन ही जो ये दिमाग में आपके डाउट आ रहा है ये इनवैलिड है। रीजन उसके पीछे मैं बता रहा हूं, डाउट आपके दिमाग में नहीं है, डाउट बीटेक स्टूडेंट के दिमाग में है। वो कैसे? आपने Diploma किया हुआ है, मान लो सपोज आपने ओनली Diploma किया हुआ है और आपने जो चीजें पढ़ी हैं Diploma लेवल के लिए, जब एग्जामिनर पेपर सेट करेगा वो आप लोगों को दिमाग में रख के सेट करेगा कि यस इसको मिनिमम Diploma वाला स्टूडेंट ने पेपर देना है, उस चीज को दिमाग में रख के इसको सेट करेगा। बीटेक वाले स्टूडेंट को दिमाग में रख के वो सेट पेपर नहीं करेगा। दूसरा चीज, जब आप, मैं, मैं बोल रहा हूं कि कंफ्यूजन कहां पे है कि बीटेक वाला स्टूडेंट इसमें कंफ्यूजन एंड पे है, Diploma वाला नहीं है। रीजन उसके पीछे ये है, दूसरा रीजन कि जब आपने Diploma किया है तो जो पार्ट आपने Diploma के अंदर पढ़ा है आपको पता है कि मेरे को सिर्फ उतना सा पार्ट करना है और उसी में से ही मेरे को अपने आप को प्रिपरेशन करना है, चाहे वो आपके क्वेश्चंस के पार्ट पे हो, चाहे वो थ्योरी के पार्ट पे हो, चाहे वो दूसरा नॉलेज के पार्ट पे हो।
लेकिन जब बीटेक वाला तैयारी कर रहा है, अब उसके दिमाग में ये डाउट है कि भाई मेरे को अब डिप्लोमा वाले लेवल पे जाके अपनी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी और ये ऐसा ही होता है। तो उसके दिमाग में डाउट होता है कि भाई मैं क्यों नीचे जाके निचले लेवल का क्यों पढ़ूं, उसको प्रॉब्लम उसको होती है, डिप्लोमा वाले स्टूडेंट को प्रॉब्लम नहीं होती है। आपको तो उतना सा पार्टी करना है जितना आप लोगों को पढ़ा हुआ है आपने डिप्लोमा में, और उतना सही आपको लोगों को पेपर में भी वो डिप्लोमा के स्टूडेंट को सेट दिमाग में रख के बनाएगा। बीटेक वाले स्टूडेंट को क्या प्रॉब्लम होती है कि उसको बहुत एक बहुत बेसिक चीजें जो नॉर्मली वो बीटेक के अंदर जो फैक्ट वाली चीजें, डाटा वाली चीजें वो नहीं पढ़ता है डिप्लो बीटेक के अंदर, क्योंकि बीटेक में थोड़ा सा जो फोकस जो होता है वो कंसेप्ट्स के ऊपर होता है। क्योंकि बीटेक वाला स्टूडेंट बाद में एलिजिबल होता है फिर मास्टर्स प्रोग्राम के लिए, स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम्स के लिए, जब कंपनी प्लेसमेंट्स के लिए आती है, वो वो उसका करिकुलम उसके अकॉर्डिंगली डिजाइंड है। और या उसको जब Assistant Engineer का पेपर देना है या इंजीनियरिंग सर्विसेज का पेपर देना है, जो या GATE का पेपर देना है, जो इन टाइप ऑफ exams के अंदर जो है कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। Junior Engineer के एग्जाम के अंदर कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन जो है वो 10-20% होते हैं, लेकिन मेजोरिटी जो 70-80% क्वेश्चंस होते हैं वो फैक्ट बेस्ड होते हैं, वो डाटा बेस्ड होते हैं, जो बहुत हद तक बीटेक वाले स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है, वो बीटेक वाला स्टूडेंट इसमें नहीं पढ़ता है। अब दिमाग में डाउट आएगा कि सर बीटेक वाला स्टूडेंट में तो अब आपने तो सर डिप्लोमा का तो प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया, अब बीटेक वाले स्टूडेंट के दिमाग में जो है वो ये एक डाउट क्रिएट कर दिया कि ये चीज कैसे पॉसिबल है, बीटेक वाला स्टूडेंट इसको कैसे करे। ऑब्वियसली बच्चे आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा, चाहे वो डिप्लोमा है चाहे वो बीटेक का स्टूडेंट है, पढ़ना तो देखो दोनों को पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अगर मैंने बोल दिया कि डिप्लोमा वाले के लिए कंपेरेटिवली ईजी है या बीटेक वाले के लिए डिफिकल्ट पार्ट है, इसके साथ कोई रिलेशन नहीं है। जो प्रिपरेशन करके जाएगा, it's very simple and it's very straight. और ये हर किसी को पता है कि अगर मेरे को प्रिपरेशन, मेरा प्रिपरेशन अच्छा प्रिपरेशन है, तो चाहे वो मेरा कंपटीशन चाहे डिप्लोमा वाले के साथ हो जाए, चाहे कंपटीशन मेरा बीटेक वाले के साथ हो जाए, तो मेरे को तो कम्पीट करना है, मेरे को तो मेहनत करनी ही करनी है। ये बहुत सिंपल सा इसका आंसर है। तो चाहे वो बीटेक वाला स्टूडेंट है चाहे वो डिप्लोमा वाला स्टूडेंट है, मेहनत दोनों को करनी है, दोनों को ही उस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, उस टाइप ऑफ कंसेप्ट का प्रैक्टिस करना है जो उस एग्जाम के लिए रिक्वायर्ड है, चाहे वो SSC JE का एग्जाम हो, चाहे वो RRB JE का अपकमिंग एग्जाम हो, चाहे वो आपकी स्टेट की JE की वैकेंसीज हो, चाहे वो किसी भी स्टेट का हो, पंजाब का हो, हरियाणा का हो, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का हो, हिमाचल का हो, जम्मू कश्मीर का हो, वो दिमाग में जो एग्जामिनर है इस चीज़ को दिमाग में रख के बनाएगा कि इसमें डिप्लोमा वाले स्टूडेंट के लिए ही मेरे को दिमाग में रखना है कि डिप्लोमा वाले स्टूडेंट के हिसाब से वो पेपर सेट करेगा। तो ये मैं आई थिंक मेरा मैंने आपको ये क्लैरिटी कर दिया है कि डिप्लोमा वर्सेस बीटेक वाला कोई कंपटीशन नहीं है, बेनिफिट डिप्लोमा वाले स्टूडेंट को है। आपको दिमाग में इस चीज़ को अब डाल के कि I am at the better end, अपनी प्रिपरेशन करनी है, हेजिटेट नहीं करना है, सोचना नहीं है ज़्यादा या क्विट नहीं करना है कि नहीं मैं तो कम्पीट कर ही नहीं पाऊंगा। तो ये सब दिमाग से निकाल के आप लोग अपना प्रिपरेशन कर सकते हो, मेहनत कर सकते हो। आजकल मैं डिप्लोमा कॉलेजेस में सेशंस कर रहा हूँ, सेमिनार्स कर रहा हूँ, बहुत अच्छा वहाँ पे मेरे को उसमें वहाँ पे रिस्पॉन्स मिल रहा है स्टूडेंट से कि यस सर हम करेंगे और मेहनत करेंगे, और मेहनत वो कर भी रहे हैं। Engineers career point is the only platform in Chandigarh region जो आप लोगों को प्रिपरेशन करवाता है। ऑफलाइन यहाँ पे बहुत बच्चा होता है, हिमाचल का, पंजाब का, हरियाणा का, जम्मू कश्मीर का, चंडीगढ़ का, हर रीजन से यहाँ पे बच्चे आते हैं, अपनी प्रिपरेशन करते हैं, ऑफलाइन भी करते हैं, ऑनलाइन भी करते हैं, और, और यहाँ पे आके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, अब मैंने एक प्रोसेस स्टार्ट किया कि जितने भी आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं अब मैं कलेक्ट कर रहा हूँ हर स्टेट के और उसको मैं अपने Telegram चैनल पे डाल रहा हूँ। तो Engineers Career Point का Telegram चैनल में आप जुड़ जाओ, वहाँ पे मैं आज भी बहुत सारे पेपर वहाँ पे अपलोड करने वाला हूँ और उसको आप लेके अपना बेनिफिट लेना स्टार्ट करो और उनको आप यूज़ करो। प्रीवियस ईयर पेपर का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होता है, मैंने उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया था कि इंपॉर्टेंस ऑफ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का क्या होता है। आपको बस क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं ज़्यादा से ज़्यादा, कोई कमी नहीं हमने छोड़नी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं, अलग से क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, डिटेल में थ्योरी पढ़नी भी है। इस तरीके से हमें स्टडी करनी है और इसी तरीके से यहाँ पे आपको चंडीगढ़ के अंदर पढ़ाया जाता है, जिसमें पूरे पंजाब का, हिमाचल का, हरियाणा का, हर स्टेट से बच्चा आके यहाँ पे प्रिपरेशन करता है। और Yourpedia is the online platform जिसमें तकरीबन ढाई लाख के आसपास बच्चा है जो अलग अलग exams के लिए प्रिपरेशन कर रहा है। एग्जामिनो पेटेंट चल रहा है, एच पी सी एल चल रहा है, आई एस आर ओ चल रहा है। ये वही टीम है जो आपको योरपीडिया प्लेटफॉर्म पे टीच कर रही है, वही टीम जो है यहाँ पे आपको ECP में ऑफलाइन प्लेटफॉर्म में भी टीच कर रही है। Right everyone, so I think मैंने अपना मैसेज आप लोगों को दे दिया है। प्रिपरेशन करना स्टार्ट करो। पी ट्रिपल एस बी ने वैकेंसीज निकाली है, अभी वहाँ पे डाउट चल रहा है कि कब से सर उसका लिंक एक्टिवेट होगा फॉर्म फिल करने वाला, अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, उनके थोड़ा टेक्निकल इशू चल रहा है, लेकिन आप लोग अपना तैयारी करो। ये चीज़ें तुम्हारे कंट्रोल से बियॉन्ड है, जो चीज़ें तुम्हारे कंट्रोल में है सिर्फ उसी चीज़ों के बारे में सोचो और उसी चीज़ों के लिए अपना एफर्ट करना स्टार्ट करो। वैकेंसीज और बहुत आ रही हैं, मेरा अभी आजकल बात चल रहा है, आपके जो सीनियर्स हैं, हमारे जो एलुमनीज हैं ECP के, जिनका सिलेक्शन लेके गए हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन मेरे को प्रोवाइड कर रहे हैं और वही इन्फॉर्मेशन मैं धीरे धीरे करके आप सभी को प्रोवाइड कर रहा हूँ। और it is not only limited to Punjab, it is for Himachal, for Jammu Kashmir, हर स्टेट के बच्चों से मेरा इसका रिलेटेड जो है वो डिस्कशन चल रहा है। Right everyone, thank you very much and all the best to all of you.